मैं आज शेयर करने वाली हूँ आपके साथ मीठी बूंदी की रेसिपी, प्रसाद रेसिपी जो कि हनुमान जी के चढ़ाया जाता है। आप ऐसे भी बना सकते हैं और इसको बनाना बहुत आसान है और आपको अच्छे से इसको सीखने के लिए पूरा वीडियो देखना पड़ेगा, तभी आप अच्छे से इसको सीख पाएंगे। और आप बहुत कम खर्चों में ही आप बूंदी घर पे तैयार कर सकते हैं और बहुत ही अच्छी और मार्केट से भी बहुत ही टेस्टी। तो चलिए मैं बताती हूँ कैसे मैंने इसको बनाया है और इसके लिए क्या-क्या चाहिए।
Friends, welcome back to my channel Pushpalata kitchen. Pushpalata kitchen को सब्सक्राइब कीजिए, बेल आइकन को ज़रूर दबाइए ताकि नोटिफिकेशन आपको सबसे पहले मिले। और जो वीडियो के नीचे लाइक का बटन होता है उसको क्लिक करना बिल्कुल भी ना भूलें और चैनल को सब्सक्राइब करके बेल आइकन को प्रेस कर दें। और चलिए आज मैं आज की रेसिपी स्टार्ट करती हूँ।
यहाँ पे मैंने लिया है एक बाउल लिया है मैंने और एक बाउल बेसन लिया है और मैंने पानी लिया है और ज़रूरत के अनुसार थोड़ा सा मैंने स्पून ऑयल लिया है। तो सबसे पहले हम इसमें बेसन डाल देंगे और उसके बाद में फिर हम इसके अंदर जो हमने ऑयल लिया है वन स्पून वो डाल देंगे और उसको अच्छे से मिला लेंगे हम। तो बीटर की हेल्प से हम इसको मिलाएंगे और अच्छे तरीके से मिलाएंगे और ताकि लम्स नहीं हो। तो अब हम थोड़ा-थोड़ा वाटर डाल के इसका एक स्मूथ बैटर बनाएंगे। तो ऐसे हमें थोड़ा-थोड़ा वाटर डाल के करना है और एक साथ पूरा नहीं डालना है, नहीं तो फिर पता नहीं चलेगा कि हमारा बैटर सही है कि ख़राब बन रहा है। तो इसलिए आप इस बात का ध्यान दें, थोड़ा-थोड़ा वाटर ही हमें इसमें डालना है। उसके बाद हमें एक स्मूथ बैटर बनाना है और इसमें हमने कोई सोडे का यूज़ नहीं किया है। ओनली हम इसको क्या करेंगे, दो घंटे के लिए कवर करके रख देंगे। उसके बाद फिर हम बूंदी रेडी करेंगे तो हमारी बूंदी बहुत अच्छी और क्रिस्पी बनेगी। और तो इसको हम बैटर रेडी करने के बाद और कवर करके हम रख देंगे। तो यहाँ पे आपको मैं दिखाती हूँ कैसा बैटर होना चाहिए। तो ये इस तरह का बैटर होना चाहिए, न तो पतला होना चाहिए न बहुत थिक होना चाहिए। तो इस तरह ये बिल्कुल परफेक्ट है। उसके बाद हम इसे कवर करेंगे और एक साइड में हम रख देंगे। दो घंटे हो गए हैं। उसके बाद फिर हम इसके अंदर इसके दो पार्ट कर लेंगे हम। एक पार्ट में हम ऑरेंज फूड कलर मिलाएंगे और एक पार्ट प्लेन रहने देंगे। आप चाहें तो एक कलर की भी बना सकते हैं अगर आप नहीं है तो। तो यहाँ पे मैंने दो पार्ट कर लिया है, आप देख सकते हैं। एक पार्ट में मैंने ये ऑरेंज फूड कलर लिया है और उसको हमने मिला दिया है। तो उसे अच्छे तरीके से मिलाना है ताकि अच्छे से बैटर के अंदर कलर मिल जाए और उसको फिर हम एक साइड में रखेंगे और फिर हम इसकी बूंदी बनाएंगे। तो चलिए अब हम बनाते हैं। तो हमने लिया है ऑयल।
बूंदी बनाने के लिए यहाँ पे मैं इस चमचे का यूज करूँगी और इस छन्नी का भी यूज करूँगी। तो इससे आप आसानी से बना सकते हैं, किसी झारे की ज़रूरत भी नहीं है आपको। तो अभी हमने ऑयल रख दिया है गर्म होने के लिए, ऑयल अच्छे से गर्म हो गया है। तो हम थोड़ी बूंदी डाल के देख लेंगे कि हमारी बूंदी अगर अच्छे से ऊपर आ रही है, मीन्स कि हमारा ऑयल जो है अच्छे से गर्म है। तो अब हम लेंगे चमचा, उसके ऊपर डालेंगे जो हमने बैटर रेडी किया था और उसको धीरे धीरे हम डालते जाएंगे और नीचे बूंदी गिरती जाएगी। और आप देख सकते हैं, और बहुत ज़्यादा ऊंचा भी नहीं रखना है, मतलब थोड़ा नीचा ही रखना है और न ज़्यादा ऊंचा न ज़्यादा नीचा, एक लेवल पे ही रखना है। तो आप देख सकते हैं कढ़ाई से थोड़ा ऊपर है, यहाँ पे इतने दूरी पे है। तो यहाँ रखेंगे तो आपकी बूंदी एकदम परफेक्ट बनेगी। तो आप देख सकते हैं कितने अच्छे से बूंदी गिर रही है और एकदम अच्छे। और बूंदी को पकने में टाइम बिल्कुल नहीं लगता है। यहाँ पे आप देख सकते हैं बूंदी रेडी हो गई है और मैंने इसको निकाल लिया है। इसी ऑयल में मैं दोबारा से फिर से डाल के आपको दिखाती हूँ। तो देखिए इसी तरह से धीरे धीरे बूंदी गिरती जाएगी, उसे कुछ करना नहीं है, वो अपने आप ऑयल में गिरती जाएगी और वो बनती जाएगी और एकदम क्रिस्पी बूंदी बनी है, बहुत ही अच्छी। और उसके बाद आप और एक बार में बहुत ज़्यादा नहीं डालना है, थोड़ा-थोड़ा करके डाल के निकालना है। आप देख सकते हैं कैसे मैं कर रही हूँ, थोड़ा-थोड़ा ही करना है, एक साथ ज़्यादा। और दूसरा एक ये बूंदी आप देख सकते हैं कितनी अच्छी बनी है, एकदम क्रिस्पी फुली फुली। और ये आपको ये मैं टिप्स देना चाहूँगी, जो हमारा ये चमचा है और जो गंदा हो जाता है तो उसको हमें हर बार में अच्छे से क्लीन करना पड़ेगा। आप टिश्यू पेपर से भी कर सकते हैं या फिर उससे भी कर सकते हैं। एक साइड में हम चाशनी बना लेते हैं। तो यहाँ पे मैंने लिया है डेढ़ बाउल शुगर लिया है और वाटर लेंगे और उसके बाद इसको अच्छे से पकने देंगे। और हमको इसको ओनली टेन मिनट्स पकाना है, ये नहीं देखना है कि इसमें तार बन रहा है या नहीं बन रहा है। ओनली हमें चीनी घुलने तक पकाना है इसको। तो अभी देख सकते हैं, एक बार और डाल के मैं दिखाती हूँ आपको। तो देख सकते हैं आप, फिर से मैंने बनाया और हमारी बूंदी रेडी हो गई है। तो बस मैं आपको दिखाती हूँ कि कैसा चिपचिपापन होना चाहिए। तो आप देख सकते हैं इस तरह का होना चाहिए बस। उसके बाद हम इसके गुनगुनी चाशनी में हम अपनी बूंदी को मिला देंगे। ये दोनों कलर की बूंदी हमारी रेडी हो गई है। तो आप देख सकते हैं इसको मैंने चाशनी के अंदर डाल दिया है। तो दोनों को मिला देंगे। आप चाहो तो अलग भी रख सकते हो, अलग भी कर सकते हैं, चाहे तो एक साथ भी मिला सकते हैं। तो इसको मिलाने डालने के बाद चाशनी में हमें दो दो तीन घंटे के लिए छोड़ देना है। उसके बाद ये जितना भी होगा वो ऑब्जर्व कर लेगी। तो यहाँ पे आप देख सकते हैं और हमारी बूंदी रेडी हो गई है अच्छे से। और ये थोड़ा केसर मैंने बाद में डाला है और किशमिश और इलायची भी आप डाल सकते हैं। मुझे केसर का फ्लेवर पसंद है तो मैंने यहाँ पे केसर डाला है और ऑप्शनल है ये। आप देख सकते हैं बूंदी कितनी खिली खिली रेडी हो गई है।
और दो तीन घंटे के बाद मैं आपको दिखाती हूँ कैसी हो गई है हमारी बूंदी। तो ये देख सकते हैं आप कितनी अच्छी हो गई है और फूल के बड़ी भी हो गई है, बहुत अच्छी बहुत अच्छी बनी थी। आप ज़रूर इसको बनाइए, ट्राई कीजिए, आपको पसंद आएगी और बहुत ही टेस्टी लगती है। कभी भी आप खाएं इसको प्रसाद में के लिए बनाएं। तो मैं यहाँ पे आपको करके दिखाती हूँ सर्व। और ये आप कभी भी बना सकते हैं, आपको पसंद है तो बना के खा सकते हैं। अगर कोई पूजा है प्रसाद बना सकते हैं, हनुमान जी के भोग के लिए बना सकते हैं।
तो फ्रेंड्स, अगर आपको मेरी ये रेसिपी पसंद आई हो तो लाइक कमेंट शेयर कीजिएगा और फ्रेंड्स फैमिली में, ताकि वो भी बना सकें। और चैनल पर नए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब करके बेल बटन को ज़रूर प्रेस कर दीजिएगा, ताकि जब भी मैं कोई न्यू रेसिपी डालूँ तो उसका नोटिफिकेशन आपको सबसे पहले मिले। मिलती हूँ एक न्यू वीडियो के साथ, तब तक के लिए bye friends, good day, stay home, stay safe.